डाजीन बंतल जी का सवाल रह दुम है कि भी डीवे स्टेस्परी अइस लिए खाएरगा करीड गारा आप שिसे री मेरे लिए रहता है परसुनल आपने लिए बताऊं कि यह सब टोड़ी व्रेटिय पॉर्टॉलिस टॉप होगते हैं ऐसा नहीं है कि इनका अपना साइकल कॉप नहीं होता है और यह रिस्पाइट नहीं लेते हैं फीदा नहीं लेकिन जो लेटेस्ट इनका जो मैंनेजमेंट कॉमेंटरी है उसके हिसाब से शायद मार्जिन प्रॉफाइल सुधरने में लगेंगे में प्रॉब्लम दिवीज के वैलवीशन करेक्शन का था कि इंडव मार्जिन जो 40% के ऊपर होता था वह सस्टेन नहीं कार रहा है और वह सब्सक्राइब लेकिन अब जहां तक मुझे लगता है मार्जिन प्रॉफाइल ने इमप्रॉफाइल होना चाहिए ऐसा अमेंजमेंट काहँ जाए तो अगर ऐसा मैंने इंट कर आजा है तो हम मान सकते हैं कि दिरे दिरे जाके इसका वालूशन पढ़ेगा लेकिंगे लिए आपके इस समसे थेंगे एक लोर डबल डिजिट रिटार्ण वाला कंसिस्टेंट वहना चाहिए अब रही बाद आपने मोमेंटम के हिसाब से दिया है तो मुझे कोई खराबी नियुक्ता है जो डर बना था चूटने के बाद वो डर शायद नहीं रहेगा वही है आपकर 3500 मारकर जब तक वह नहीं जाता है और उपर में 37, 37, 50 निकल जाता है तो शायद इसमें रिजल्ट एक्स्पेक्टिशन की भाई को तेरे देरे शुरू को संग्रा अंदर रहेगे बागी ओवर टाइम असेस करेंगे और देखेंगे किया प्रा तो नहीं लग पर है तो 35, 29, 35, 30 का है 35, 30 का है क्या इस बॉटम को अगर हम एक सपोर्ट के तोर पे देखें क्या वैसा माना जा सकता है नहीं पड़े और भी रास्ता नहीं है जो जाने के बाद 200 DM है 3300 तो पहली चीज यह कि अगर टेक्निकल ट्रेडिंग के तोर पे देखें तो आपको यहां पर कहीं पर एक स्टापलस लगाना पड़ेगा और उसके नीचे फिर आप देख रहे हैं एक अच्छा का सा डिस्टेंस है इनका जो अबजर्वेशन है कि टेक्निकल ही इसमें कुछ बहतर हुआ है ठीक लग रह ठीक है अच्छ पुछ नहीं तो ठीक है इसकी जादा निकत नहीं है में है कि फिप्टी डियमें के अरूंड थोड़ा सा हवर क्लगता है स्टॉक उसके बाद यह पिप्टी डियमें निकल रहा है एक तो दिन और बाद में प्रॉपाइल देखिए मेरे इसका कंश्मिशन 3750 के उपर है इसलिए पुड़ासर में वहां वेट करूं 3750 के उपर में क्या होगा यह मुस्टली मुझे लगता है कि 7% बॉटम हो जाएगा इसका यह 3500 और फिर यह 4000 की निकलने की कोशिश करेगा इसको एक और तरीके से देखने की मैंने कोशिश किये है और यह एक राइजिंग ट्रेंड चैनल जो बिलकुल अभी जहां से चाल शुरू ही सताइग सोपचास के आस पार थे वहां से एक राइजिंग चैनल में क्या यह आपको देखना ठीक लगेगा तो अगर इस चैनल की हिसाब से हम देख रहे हैं तो फिर तो यह माना जाए कि फिर चैनल के बॉटम पर यह सपोर्ट ले रहा है तो फिर उपर वाली लाइन को तहीं कहीं पकड़ेगा फिर कि पॉसिपरिटी है इसको थोड़ा सा और उपर आने दी अब मुझे थोड़ा कंफरमिशन के लिए वाक लगता है इसले में उसके पहले जलबाजी नहीं करना जाए चैनले तो 3750 इस पे भी निज़र रखिए और नीचे आप 3530 या मोटे दौर पर कह लिए 3500 याद रखने के लिए इस पे नज़र रख लीजिए बाकी जो आपका अब्जर्वेशन है रजीव जी पंतल जी के तक्निकी तौर पर ट्रेडिंग के लिए ठीक लग रहा है तो शोमेश जी को आपकी अब्जर्वेशन में कोई दिक्कत न